हेलो दोस्तों, SPA classes 1 में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आप देख रहे हैं अपने चैनल को। चैनल देखने के लिए धन्यवाद। आज हम आपको सिंपलीफिकेशन यानी सरलीकरण के बारे में बता रहे हैं। यह बॉडमास का नियम है, इसको हिंदी में बदमाश का नियम भी कहते हैं। इस बदमाश के नियम से ऐसे प्रश्न जो सरलीकरण वाले हैं, हर प्रश्न लगाया जा सकता है। देखिए, हमने एक सूत्र लिखा है बॉडमास का। तो बॉडमास का जो ये सूत्र है, बी से ब्रैकेट, ब्रैकेट का मतलब छोटा कोष्टक हो सकता है, छोटा कोष्टक ये है, मझला कोष्टक का चिन्ह ये है, बड़ा कोष्टक का चिन्ह ये है। ऑफ, ऑफ का मतलब का होता है, का का मतलब गुणा होता है। डी से डिवीज़न है, डिवीज़न का अर्थ भाग होता है। यम से मल्टीप्लिकेशन है या मल्टीप्लाई है, इसका मतलब होता है गुणा। ए से एडिशन है या ऐड है, इसका मतलब होता है जोड़। एस से सब्सट्रैक्शन है, सब्ट्रैक्शन का मतलब घटाना होता है। देखिए, पहले एक श्लोक के रूप में यह चलता था, यह चलता था का को पहले तोड़िए, भागा दे उड़ाए, गुणा करो धन जोड़ के, ऋण को देव घटाए। यानी जहाँ का है, का को पहले तोड़ दीजिए, का का अर्थ गुणा होता है, फिर भागा दे उड़ाए, फिर भाग को दीजिए, फिर गुणा करो, यानी भाग हट गई तो गुणा करो, गुणा के बाद धन को जोड़िए, जोड़ने के बाद घटाइए, उत्तर आपका आ जाएगा। का को पहले तोड़िए, भागा दे उड़ाए, गुणा करो धन जोड़ के, ऋण को देव घटाए। यानी का को पहले तोड़िए, भागा देव उड़ाए, गुणा करो धन जोड़ के, ऋण को देव घटाए। इसी आधार पर लगाइए। देखिए, अब हम बता रहे हैं, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। यहाँ छः है, छः प्लस आठ भागे दो माइनस पाँच है। अब अगर हल करेंगे तो बॉडमास नियम के हिसाब से ब्रैकेट नहीं है, इसमें ब्रैकेट नहीं न का है। अब ये बचे हुए हैं M D M A S, तो डी है डिवीज़न, पहले हल कर दीजिए। छः प्लस आठ में चार से दो से भाग देंगे, चार बार जाएगी, माइनस पाँच। इस पोर्शन को पहले हल करना है। यहाँ तक हल हो गया। अब देखिए डिवीजन हो गया, मल्टीपल इसमें कहीं भी गुणा नहीं है। अब मल्टीपल से नीचे आइए, ऐड जोड़, जोड़ देखिए यहाँ है छः चार दस, फिर उसके बाद पाँच है, तब उसके बाद घटाना बचा हुआ है, लास्ट में घटाना ही घटाने को कहता है। दस में से पाँच गया पाँच, यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। बॉडमास नियम के हिसाब से यह हल हो गया। तो हमारा उत्तर कितना आ गया, पाँच आ गया।
अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगले क्वेश्चन में है चौदह प्लस कोष्टक बड़ा कोष्टक में सोलह माइनस मझला कोष्टक में पाँच प्लस कोष्टक के छोटे कोष्टक के अंदर नौ, फिर उसके बाद माइनस पाँच, छोटा कोष्टक बंद, मझला कोष्टक बंद, बड़ा कोष्टक बंद। तो जब इसको हल करेंगे बॉडमास नियम के हिसाब से, देखिए ब्रैकेट में सबसे पहले छोटे को हल करेंगे, फिर मझले को हल करेंगे, फिर बड़े को हल करेंगे, उसके बाद आगे हल करेंगे। तो चौदह है प्लस सोलह माइनस मझला कोष्टक पाँच है प्लस, अब यह छोटा कोष्टक पहले तोड़ेंगे तो नौ में से पाँच गया, कितना आ गया, चार आ गया। मझला कोष्टक बंद, बड़ा कोष्टक बंद, छोटा हल हो गया। अब आगे मझले कोष्टक को हल करेंगे, सोलह माइनस ये चार और पाँच कितना हो गए, नौ हो गए। अब देखिए चौदह प्लस चौदह प्लस के बाद हमें क्या बचा है, यहाँ से सोलह में से नौ गया, सात बचा है। तो चौदह में अब घटाना तो अंदर कोष्टक के था, घट गया। चौदह प्लस नौ बराबर इक्कीस, हमारा आंसर कितना आ गया, इक्कीस आ गया। तो ये बॉडमास नियम के हिसाब से लगाएंगे तो उत्तर इक्कीस आ गया, सही उत्तर है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला प्रश्न ये तीसरा है, तीस प्लस सोलह भागे कोष्टक में है नौ माइनस पाँच, हल करेंगे तीस, आगे सोलह भागे नौ में से पाँच गया तो बचा कितना, चार। अब ये बॉडमास नियम से लगा है पहले। अब देखिए तीस प्लस सोलह में चार से भाग देंगे, चार बार जाएगी, और चार और तीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौंतीस। आसान क्वेश्चन आसान तरीके से लग रहा है, बॉडमास के नियम से लगाते रहिए। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको भी देखिए। अगला क्वेश्चन है पाँच माइनस बड़ा कोष्टक, पाँच माइनस मझला कोष्टक, पाँच माइनस छोटा कोष्टक, पाँच माइनस पाँच, छोटा कोष्टक बंद माइनस पाँच, मझला कोष्टक बंद, बड़ा कोष्टक बंद। इसी आधार पर लगाना। देखिए सवाल वही है। देखिए सबसे पहले इसमें बॉडमास नियम के हिसाब से इसको हल करेंगे। यहाँ पाँच है प्लस, सॉरी पाँच माइनस, सब माइनस है माइनस है, फिर बड़ा कोष्टक माइनस, मझला कोष्टक, फिर माइनस, यहाँ घटा देंगे जीरो हो जाएगा, फिर ये पाँच है।
अब देखिए मझला कोष्टक यहाँ बंद है, यहाँ पर मझले कोष्टक का निशान होगा, फिर बड़ा कोष्टक होगा। तो यहाँ पाँच है माइनस, बड़े कोष्टक में पाँच है माइनस, ये पाँच ये पाँच, पाँच से पाँच जीरो घट गया, पाँच हो गया, माइनस पाँच बचा हुआ है। अब देखिए पाँच है माइनस बड़ा कोष्टक पाँच माइनस, ये घट गया जीरो हो गया, तो पाँच है, पाँच से माइनस, अब ये कोष्टक पाँच में से जीरो अगर गा जाएगा तो मान अपरिवर्तित रहेगा, पाँच ही रहेगा। पाँच में से पाँच गया, जीरो आ गया, मैं उत्तर की इस प्रकार से उत्तर जीरो आ गया। बॉडमास नियम के हिसाब से इसको हल कर सकते हैं। <clears throat> यह सूत्र देख लीजिए, इसी सूत्र पर लगेगा। आज की वीडियो ही समाप्त होती है। कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।